इम्रा मेरी बात सुनना? हद हो गए ये कामिल, आज तुम अंदर तक आ गए हो देखो मैंने तुमसे बहुत जरूरी बात करनी और वो तुम्हारी सहीली नजर नहीं आ रही जो अगसर तुम्हारे साथ होती अच्छा होता अगर वो भी होती और ये सब कुछ सुन लेते देखो मैंने तुमसे तुम्हारे फाइदे की ही बात करनी मेरा फाइदा? तुम चाहो देखो मैं तुमसे सिर्फ ये कहना चाहता हूँ कि तुम अपनी जाइदात की हिफाज़त खुद करो अपने उस घटिया शोर को अपनी जाइदात से बहुत दूर रखो तुम्हें अंदाजा भी नहीं है कि पीट पीछे तुम्हारे हो क्या रहा है? तुम कौन होते हो ये सब कहने वाले? देखो निम्रा तुम मानो ना मानो मगर हमारा एक तालुक रह चुका है मैंने तुम से सचे दिल से महबबत की मैं तुम्हारी हिफाज़त करना चाता हूँ देखो तुम्हें यकीन नहीं कि फारिस कितना घटिया इनसान है उसने तुम से चुप कर दूसरी शादी की वी और तुम मुस पे कैसे यकीन कर सकती हो? कहां खोगी निम्राँ? देखो मेरी बात का यकीन करो मैं सच कह रहा हूँ उस धोके बाद ने अपनी कजन से शादी की विया उसकी खाला की बेटी कोई सना नाम की लड़की से तेखो मेरे यकीन करो मुझे मालूम है उसने उसे किसी कराची में एक आले शान बंगले में वे रखा हूँ है तूर रहू मुझ से ऐसा कुछ नहीं है जूट बोलते हो तुम धोके बाद हो अच्छ अगर मैं जूट बोल रहा हूँ और तुम्हें उस धोके बाद पे इतना ही इतने बार है तो ठीक है मैं तुम्हें पता देता हूँ तुम चली जाओ कराची जा के अपनी आँकों से देख लो दूद का दूद और पानी का पानी हो जाएगा और तुम जानती हो फारिस ने उसे ना महरानियों की तरह रखा हूँ है नोकर चाकर है इतने अच्छा अली शान बंगला है एश करवा रहा है उसे एश और वो भी तुम्हारे पैसों से तुम्हारी जाहिदात को बेच बेच कर और तुम्हे तो कुछ मालूम ही नहीं अच्छा देखो अच्छा निम्रा होसला करो परिशान होने की कोई बात निया मैं हूँ ना तुम्हारे से सिर्फ एक बार मुझे इहतबार करकर दे तुम जो कोगी जैसे कोगी मैं सब काम तुम्हारे लिए वैसे ही करूँगा मैं तुम्हारी हर तरीके से मदब करूँगा अगर उसके लिए निम्रा तुम्हें मुझे पर यकीन करना पड़ेगा अरे मैं बहुत बदल गया हूँ अब मैं वैसा नहीं रहा तुम्हारी जुदाई ने मुझे मुझे तोड़ कर रख दिया है